तो दोस्तों, स्वागत आप सभी का एवरीथिंग स्ट्रेंज चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं पश्चिम बंगाल के Howrah railway station, Calcutta railway station से चलकर राजस्थान के जयपुर को जाने वाली सभी ट्रेनों के बारे में। सभी ट्रेनों का नाम, उनका नंबर, कब वो हावड़ा से चलती हैं, कब जयपुर पहुंचती हैं और सप्ताह के कौन से दिन हावड़ा से चलकर जयपुर पहुंचती हैं, सारी चीज़ें इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए। हावड़ा से चलकर और जयपुर जंक्शन को जाने वाली यहाँ पर टोटल पाँच ट्रेनें हैं जो कि इंडियन रेलवे द्वारा अभी चलाई जा रही हैं। हावड़ा जंक्शन जिसका कोड एच डब्ल्यू एच है और जयपुर जिसका कोड है जे पी। यहाँ पर आप हावड़ा जंक्शन से तीन चार रेलवे स्टेशन हो गए हैं, जैसे सियालदा, हावड़ा, कलकत्ता, इन्हीं तीनों चारों रेलवे स्टेशन से चलकर और जयपुर और उसके आसपास के रेलवे स्टेशन तक जाने वाली सभी ट्रेनों की जानकारी इस वीडियो में आप देखने वाले हैं। पाँच ट्रेनें चलती हैं, पाँचों की पाँचों ट्रेनें जो हैं सुपर फास्ट टाइप की ट्रेनें हैं। हावड़ा से और जयपुर के बीच में जो सबसे छोटा रूट है वो है चौदह सौ नब्बे किलोमीटर का। और सबसे छोटा रूट अगर देखा जाए तो हावड़ा से चलकर आसनसोल के रास्ते धनबाद, गया, मुगलसराय, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन, वाराणसी और प्रयागराज टुंडला होते हुए जयपुर को पहुंचता है। लेकिन सारी ट्रेनें जो हैं इस रूट को फॉलो नहीं करती हैं, तो आपकी ट्रेन कौन से रूट से जा रही हैं वो आप ज़रूर चेक कर लें, नहीं तो वीडियो के कमेंट में बताएं, उस ट्रेन के ऊपर एक स्पेशल वीडियो लेके आएंगे। यहाँ पर सबसे पहले नंबर की जो ट्रेन है उसका नाम है अनन्या एक्सप्रेस। पहला नंबर इसीलिए क्योंकि रात को 12 बजे से सबसे पहले यही ट्रेन होगी, तो नंबरिंग उसी हिसाब से की गई है। One two three one five इसका नंबर है। 26 घंटे 50 मिनट में हावड़ा से जयपुर आपको पहुंचाती है। 12 स्टेशनों पर रुकते हुए 1706 किलोमीटर की यात्रा कवर करती है। सप्ताह के केवल एक दिन यह ट्रेन आपको मिलेगी, बृहस्पतिवार को मिलेगी। और मैंने आपको जैसे बताया हावड़ा के अगल बगल जितने भी रेलवे स्टेशन हैं सभी से हम बात करेंगे। तो कलकत्ता रेलवे स्टेशन जो कि हावड़ा जंक्शन से 6 किलोमीटर की दूरी पर है, वहाँ से दोपहर में एक बज के दस मिनट पर प्लेटफॉर्म नंबर तीन से चलती है और अगले दिन शाम को चार बजे जयपुर जंक्शन प्लेटफॉर्म नंबर चार पर शुक्रवार को पहुंचाती है। अब प्लेटफॉर्म की अगर बात की जाए तो प्लेटफॉर्म लगभग निश्चित होते हैं जो यहाँ पर लिखे हुए हैं। फिर भी आप रेलवे स्टेशन जाएं तो एक बार कंफर्म कर लें कि आपकी टिकट, आपकी ट्रेन जो है वो इसी रेलवे प्लेटफार्म पर आ रही है कि दूसरे प्लेटफार्म पर आने वाली है। सुपर फास्ट टाइप की ये ट्रेन है। अब इसमें लगने वाले कोच हम देखेंगे तो general, sleeper, third AC, second AC, first AC coach इसमें आपको मिल जाएंगे। अगली जो ट्रेन है उसका नाम है प्रताप सुपरफास्ट एक्सप्रेस, नंबर है एक सौ चौबीस छियानवे।
चौबीस घंटे पंद्रह मिनट का समय लेती है, चौदह स्टेशनों पर रुकते हुए पंद्रह सौ ग्यारह किलोमीटर की यात्रा कवर करती है। सप्ताह में केवल एक दिन आपको यह ट्रेन मिलेगी, शुक्रवार को। यह ट्रेन भी कलकत्ता रेलवे स्टेशन से मिलेगी, शाम को दस बज के पैंतालीस मिनट पर प्लेटफॉर्म नंबर चार या पाँच से, और अगले दिन शनिवार को जयपुर जंक्शन रात को ग्यारह बजे प्लेटफॉर्म नंबर दो या तीन पे पहुंचाएगी। सुपर फास्ट टाइप की यह ट्रेन है। इसमें लगने वाले coach general, second AC, third AC और स्लीपर क्लास के आपको कोच मिल जाएँगे। अगली जो ट्रेन है उसका नाम है Sealdah Ajmer superfast express. Number है एक सौ उनतीस सत्तासी, चौबीस घंटे बीस मिनट का समय लेगी, अट्ठारह स्टेशनों पर रुकते हुए पंद्रह सौ तेरह किलोमीटर की यात्रा कवर करेगी। सप्ताह के सातों दिन यह ट्रेन मिलेगी आपको सियालदा रेलवे स्टेशन से, जो कि हावड़ा जंक्शन से चार किलोमीटर की दूरी पर है। प्लेटफॉर्म नंबर तेरह से मिलेगी रात को दस बज के पचपन मिनट पर, और जयपुर जंक्शन अगले दिन आपको रात को ग्यारह बज के पंद्रह मिनट पर प्लेटफॉर्म नंबर चार पर, चार या पाँच पे पहुंचाएगी। सो एग्जाम्पल के लिए यदि आप रविवार को इसमें बैठते हैं तो सोमवार को जयपुर पहुंचेंगे। सुपर फास्ट टाइप की यह ट्रेन है। इसमें लगने वाले कोच हम देखें तो जनरल के डिब्बे, थर्ड एसी, सेकंड एसी और स्लीपर क्लास और पेंट्री क्लास के डिब्बे, पेंट्री कार का डिब्बा इसमें आपको मिल जाएगा। अगली जो ट्रेन है उसका नाम है Howrah Jodhpur superfast express. Number है बारह हज़ार तीन सौ सात, चौबीस घंटे चालीस मिनट का समय लेगी, बीस स्टेशनों पर रुकते हुए पंद्रह सौ छः किलोमीटर की यात्रा कवर करेगी। सप्ताह में चार दिन आपको यह ट्रेन मिलेगी, रविवार, मंगलवार, बुधवार और शनिवार। अगले दिन आपको यह ट्रेन पहुंचाएगी, रविवार वाली ट्रेन सोमवार को पहुंचाएगी। यह ट्रेन आपको हावड़ा जंक्शन से रात को ग्यारह बज के पच्चीस मिनट पर प्लेटफॉर्म नंबर नौ से मिलेगी और अगले दिन यहाँ पर जयपुर जंक्शन आपको पहुंचाएगी यह ट्रेन सुबह रात को बारह बजे। जैसे कि आप इस ट्रेन में शनिवार को बैठते हैं तो ये ट्रेन आपको संडे को ना पहुंचाकर और मंगल बारह बज के पाँच मिनट हो जाएगा तो वो अगला दिन हो जाएगा, तो सोमवार को ही पहुंचाएगी आपको ये ट्रेन प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर। सुपर फास्ट टाइप की ये ट्रेन है। इसमें लगने वाले कोच हम देखें तो sleeper, general, third AC, second AC, first AC और पेंट्री कार के डिब्बे इसमें आपको मिल जाएँगे। अगली जो ट्रेन है उसका नाम है Howrah Bikaner superfast express via Prayagraj. बाईस हज़ार तीन सौ सात इसका नंबर है, चौबीस घंटे चालीस मिनट का समय लेगी, बीस स्टेशनों पर रुकेगी, पंद्रह सौ पाँच किलोमीटर की यात्रा कवर करेगी। सोमवार, बृहस्पतिवार और शुक्रवार को यह ट्रेन चलेगी और वैसे ही आपको रात को बारह बज के पाँच मिनट पर पहुंचाएगी तो एक अगले के अगला दिन हो जाता है। शुक्रवार को जैसे आप बैठे रात को ग्यारह बज के पच्चीस मिनट पर हावड़ा जंक्शन से नौ बजे, नौ नंबर प्लेटफार्म पर, तो ये ट्रेन आपको शनिवार को पहुंचानी चाहिए, तो यह पाँच मिनट लेट पहुंचाएगी तो दिन हो जाएगा रविवार। सुपर फास्ट टाइप की ये ट्रेन है, जयपुर जंक्शन प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर पहुंचाएगी। इसमें लगने वाले कोच हम देखें तो sleeper, general, third AC, second AC, first AC और पेंट्री कार के डिब्बे इसमें आपको मिलेंगे। तो इस टाइप की ट्रेनें जो हैं अभी हावड़ा से और जयपुर के बीच में चल रही हैं। धन्यवाद।